हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 22 सितंबर 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में एक इश्यू हुआ क्वारंटाइन रूल्स को लेकर। क्वारंटाइन रूल्स का बेसिकली मतलब यहाँ पर क्या है कि अगर कोई नागरिक भारत से यूनाइटेड किंगडम के अंदर जाएगा तो उसको कंपलसरी है कि टेन डेज़ का एक क्वारंटाइन पीरियड के अंदर रहना पड़ेगा। इसी चीज़ को लेकर भारत ने बोला है कि अगर ये रूल जो है ये नहीं हटाया जाता और भारत का मानना है कि ये डिस्क्रिमिनेशन करता है, भेदभाव करता है, अगर ये रूल नहीं हटाया जाता है तो भारत भी इक्वल स्टेप लेगा। इन सब के बीच में भारत के फॉरेन मिनिस्टर ने बातचीत करी यूनाइटेड किंगडम के जो फॉरेन मिनिस्टर उनके साथ, और इस इशू को लेकर डिस्कशन किया गया। हालांकि ये भी बोला गया कि जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं यूनाइटेड किंगडम की, उन्होंने ये बताया कि इस चीज़ को रिजोल्व कर लिया जाएगा, इस इशू को रिजोल्व, इशू को सोल्व कर लिया जाएगा। इशू एक और आप देखेंगे इसमें कोविशील्ड जो वैक्सीन है वो अगर आप यूनाइटेड किंगडम की ही कंपनी के थ्रू बनाया गया, लेकिन भारत में केवल सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया इसको मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, यानी ये इंडिजीनियस वैक्सीन नहीं है, इसमें भारत की तरफ से भारत की कंपनी सिर्फ इसको मैन्युफैक्चरिंग कर रही है। अगर आप भारत बायोटेक की कोवैक्सीन की बात करेंगे, बिल्कुल इंडिजीनियस वैक्सीन, दोनों में ये डिफरेंस है। इनके अलावा इस कंप ये यूके की कंपनी है, भारत के अंदर इसको में भारत के अंदर लाइसेंस है, भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया इसमें वैक्सीनेशन जो है वो बना रहा है। इन्हीं सब चीज़ों को लेकर ये डिस्कशन किया गया दोनों के बीच में, भारत और इंग्लैंड के जो फॉरेन सेक्रेटरी उनके बीच में, भारत की तरफ से भारत के फॉरेन मिनिस्टर और इंग्लैंड की तरफ से यूके की तरफ से उनके फॉरेन सेक्रेटरी ने ये इशू को डिस्कशन किया। ये एक इम्पॉर्टेंट है, भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में अगर बायलैटरल रिलेशनशिप के बारे में डायरेक्ट क्वेश्चन होता है तो उसके बारे में, राइट। इन सब के अलावा इस पेज पे आप देखेंगे इसी टाइटल, इसी न्यूज़ के अंदर एक सब न्यूज़ दी गई है। देखिए ओकस में यानी ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच अभी जो एक ट्राइलेटरल एग्रीमेंट हुआ था, सिक्योरिटी अलायंस हुआ था, उन सब के बीच में फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशन जो है ख़राब हुए, लेकिन इन सब के बाद भारत और फ्रांस के रिलेशनशिप में एक बूस्टअप देखने को मिलता है। इसके जस्ट बाद भारत के प्रधानमंत्री और फ्रेंच प्रेसिडेंट एमनुअल मैक्रोन के बीच में एक टेलीफोनिक कॉल हुई, डिस्कशन किया गया। इन पूरे इश्यूज़ के अंदर अगर आप देखेंगे, ये एग्जैक्टली स्टेटमेंट है भारत के प्रधानमंत्री साहब का, और इन्होंने बोला कि हमने डिस्कशन किया है अफगानिस्तान की सिचुएशन को, और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एक वर्ड यूज़ किया जाता है collaboration in the Indo Pacific, यानी आने वाले समय में हो सकता है कि भारत और फ्रांस के डिफेंस टाइज जो है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हुए आपको नजर आए। वैसे भी भारत और फ्रांस के रिलेशन बहुत अच्छे हैं, आने वाले टाइम में और ज़्यादा बूस्टअप देखने को मिल सकता है। इसके जस्ट राइट हैंड साइड एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, न्यूज़ कह सकते हैं, और ये ऐसी न्यूज़ जिसमें मैं मैंने कई बार बोला कि सुप्रीम कोर्ट की जो हिस्टोरिकल जजमेंट आई पिछले एक से दो साल के बीच में, उन सब पर सवाल हो सकता है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। इसी कॉन्टेक्स्ट में permanent commission of women in defence forces को लेकर जो जजमेंट आई थी उन सब का ही रिजल्ट है कि आने वाले 2022 से NDA यानी नेशनल DEFENCE एकेडमी के अंदर वुमेन्स का इंडक्शन किया जाएगा और पहली बार ये होगा और इसको लेकर UPSC जो है वो नोटिफिकेशन रिलीज़ करेगी। इस चीज़ को लेकर अगर आप देखेंगे भारत सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बोला था कि इस जो भी जजमेंट आई उसको फॉलो किया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट का ये मानना था कि परमानेंट कमीशन नहीं देना वुमेन को बेसिकली एक तरीके से इनइक्वल, इनइक्वल सा लगता है या इक्वलिटी के राइट का वोल्यूशन करता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में परमानेंट कमीशन जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया और जेंडर इक्वलिटी यानी जेंडर के बेस पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो इस, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, जेंडर इक्विटी को ध्यान में रखते हुए इस चीज़ को लेकर एक क्लेरिफिकेशन दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा और ये इमीडिएटली लागू करने को लेकर बोला गया था। हालांकि इस साल 2021 में जो एग्जामिनेशन है वो पहले से ही डिसाइड थी, इस बार तो लागू नहीं होगा, लेकिन 2022 से भारत में महिलाएं भी NDA के अंदर पार्टिसिपेट करेंगी, NDA के अंदर जो है नेशनल DEFENCE एकेडमी के अंदर जाएंगी आर्म फोर्सेज के अंदर और वहाँ पर वो अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट करेंगी। इसके राइट हैंड साइड एक और इन्फॉर्मेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने कल भी डिस्कस किया था कि मानसून जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है भारत के एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर और एग्रीकल्चर एक ऐसा टॉपिक जो 2020 के अंदर भर भर कर सवाल जिसको बोलते हैं, कई सारे सवाल UPSC ने पूछे। इस बार भी पॉसिबिलिटी कि एग्रीकल्चर को लेकर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएं। सबसे पहले ये जो सीज़न चल रहा है इसको खरीफ सीज़न बोलेंगे और इस खरीफ सीज़न के अंदर रिकॉर्ड पैडी हार्वेस्ट हुआ है, यानी हार्वेस्ट इन द सेंस की बड़ी संख्या में धान की खेती हुई है। उसके पीछे बड़ा रीज़न ये होता है, भले ही क्योंकि धान एक ऐसी फसल जो है एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप जिसको बोलते हैं, धान हो गया, गन्ना हो गया, ये, ये जो फसल इसके अंदर अच्छा खासा पानी की रिक्वायरमेंट होती है और अगर मानसून नहीं हो जाता है होता है तो कोई भी फसल क्यों ना हो, बारिश का एक अपना इंपॉर्टेंट रोल होता है। उसी चीज़ को एस्टिमेट किया गया कि भारत के अंदर इस बार पैडी यील्ड जो है वो एक तरीके से इंक्रीज़ हुआ है, लेकिन कुछ कंसर्न भी है, कुछ सवाल भी है, कुछ चिंताएं भी है। चिंताएं क्या है कि जो ऑयल सीड है यानी जो तिलहन की खेती होती है जितनी भी, जिसमें सोयाबीन है या इसके अलावा अगर आप देखेंगे जितने भी पर्टिकुलर जो ऑयल को लेकर है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि एडिबल ऑयल के प्राइसेस लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। दूसरी ओर कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं कि पल्सेज यानी दाल की खेती के अंदर कुछ प्रोडक्शन में इंक्रीज आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर साहब ने ये बोला कि इसका रिजल्ट होगा रिकॉर्ड फूड ग्रेन। इनके अलावा ये पूरी की पूरी चीज़ जो है फार्मर्स की मेहनत, साइंटिस्ट की प्रोफिशिएंसी और फार्मर्स फ्रेंडली पॉलिसी जो गवर्नमेंट के द्वारा अपनाई गई है, उन सब का एक इम्पॉर्टेंट और कलेक्टिव रिजल्ट है, राइट। इसके जस्ट नीचे एक और न्यूज़ है, असम नागालैंड के सीएम ने डिस्कशन किया National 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 socialist council जो है नागालैंड की, ये एक तरीके से इसाक मुइवा का एक ग्रुप है इनके साथ, और सोशलिस्ट और काउंसिल ये है कि नहीं है, इनके अलग अलग ओपिनियन हो सकते हैं। लेकिन ये जो फ्रैक्शन है नागालैंड के अंदर बहुत सारे ऐसे फ्रैक्शन हैं जो चाहते हैं कि एक ग्रेटर नागालैंड बनाया जाए। ग्रेटर नागालैंड इन द सेंस कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में एक अपना एक अलग से देश बनाने की इनकी जो डिमांड रहती है वो यानी एक तरीके से बोल सकते हैं सेपरेटिस्ट की तरह ही है, थोड़ा डिफरेंट अप्रोच रखते हैं as compare to Jammu and Kashmir in north north east state, right. तो इसी चीज़ को लेकर as a special representative of union home minister Amit Shah, Himanta Biswa Sarma जो कि इस टाइम चीफ मिनिस्टर असम के, उन्होंने बातचीत करी नागालैंड के uh, जो जो ये फ्रैक्शन है national socialist council of Nagaland, Isak Muivah, इसके फ्रैक्शन के साथ, और इनमें नागालैंड के सीएम ने भी इसमें पार्टिसिपेशन किया। और इस चीज़ को कंसिडरेशन किया जाता है कि ये जो लोग हैं N S C I N M, इनकी डिमांड है कि ग्रेटर नागालिम बनाया जाए, जिसमें नागा इनहेबिटेड एरियाज़ के अंदर नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर एक एडमिनिस्ट्रेटिव अम्ब्रेला के अंदर, एक एडमिनिस्ट्रेटिव अम्ब्रेला के अंदर ही आए। और ये चाहते हैं कि एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन हो, अपना फ्लैग हो, क्योंकि ये जो इशू है बिल्कुल नेशनल सिक्योरिटी और इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी के अगेंस्ट है, तो ये बहुत ही सेंसिटिव इशू भी है। इस चीज़ को लेकर डिस्कस किया गया। हालांकि पॉलिटिकल पार्टीज़ में कुछ एलिगेशन भी लगते हैं कि अगर हिमंत बिस्वा शर्मा जो सीएम है वो किस हैसियत से, किस वजह से जो है डायरेक्टली कॉल करेंगे, क्योंकि ये सेंट्रल इशू है, इसमें क्या कोई स्टेट का चीफ मिनिस्टर इतना ऑथराइज कर दिया जाएगा कि वो डायरेक्टली बातचीत करेगा इस तरह के फ्रैक्शंस के साथ, राइट। तो कुछ सवाल है, वो पॉलिटिकल क्वेश्चन है, वो अपने अपने आंसर है, इसको लेकर डिबेट हो सकती है। लेकिन फ्रंट पेज पे ये जो है मेन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसको लेकर हम यूज़ कर सकते हैं अपने एग्जामिनेशन में। इसके बाद पेज नंबर एट पे जाएंगे और पेज नंबर एट पे जो एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, के कस्तूरी रंगन कमेटी जिन्होंने सजेशन दी थी, ड्राफ्टिंग कमेटी है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की, और उन्हीं को अब एक पैनल को लीड करना है। के कस्तूरी रंगन बेसिकली इसरो के पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं और 12 मेंबर की एक स्टीयरिंग कमेटी होगी जो फ्रेम करेगी सिलेबस क्या होगा। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क एनसीएफ की ये कमेटी है और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में ये एक तरीके से फ्रेम करेगी। इनके अलावा इस फ्रेमवर्क के अंदर टीचिंग को लेकर, टेक्स्ट बुक को लेकर, सिलेबस को लेकर क्या एक तरीका होगा, उन सब चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया जाएगा। इनके अलावा कई सारे इसके अंदर मेंबर्स भी हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पैनल है, इन पैनल के चीफ जो है उनके बारे में आप ध्यान रखेंगे, ये एक इम्पॉर्टेंट सी इन्फॉर्मेशन है, राइट। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि भले UPSC के लिए ना हो लेकिन बाकी सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। वी आर चौधरी जो है वो next chief of the air staff हो गए, यानी एयर एयरफोर्स के जो चीफ होंगे वो होंगे वी आर चौधरी। और 30 सितंबर को R K S Bhadauria retirement retirement होंगे, उसके बाद जो नेक्स्ट चीफ होने वाले हैं वो है वी आर चौधरी। ये एक इन्फॉर्मेशन, इसको ध्यान रखेंगे आप।
इसके बाद पेज नंबर नाइन और पेज नंबर नाइन पे जो हम लोग डिस्कस करेंगे ओकस और क्वाड के बीच में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या सोचती है, क्या कोई लिंक है नहीं है, या ओकस जो एग्रीमेंट हुआ है ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में, इसको लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की क्या पॉलिसी है, उन सारी चीज़ों को लेकर गवर्नमेंट ने क्लैरिफिकेशन दिया है कि पहली बात ओकस और क्वाड के बीच में कोई लिंक नहीं है। दूसरा, अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब यूएस के अंदर जाएंगे, वहाँ पर यूएस के प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट से बातचीत करेंगे रीजनल सिक्योरिटी को लेकर, और इसके अलावा क्वाड समिट होगी और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का एक सेशन होने वाला, उनको भी संबोधित करेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो विजिट करेंगे यूनाइटेड स्टेट में, वहाँ पर वो यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन और वहाँ की वाइस प्रेसिडेंट जो है कमला हैरिस से बातचीत करेंगे और अटेंड करेंगे क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग या क्वाड समिट आप जिसको बोल सकते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन प्राइम मिनिस्टर भी होंगे, जापानीज प्राइम मिनिस्टर भी होंगे और यूएस के प्रेसिडेंट तो होंगे ही, और भारत की तरफ से भारत के प्राइम मिनिस्टर इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इसको लेकर अभी जो ओकस एक अलायंस हुआ था, जो सिक्योरिटी अलायंस है, उसके बाद बहुत सारी एक तरीके से डिबेट हो रही है, आर्ग्यूमेंट्स हो रही है। भारत ने क्लैरिफिकेशन दिया कि डायरेक्टली कोई लिंक नहीं इन दोनों के बीच में। इसको लेकर हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी साहब हर्षवर्धन श्रृंगला साहब, हर्ष श्रृंगला सॉरी, इन्होंने ये बोला कि क्वाड मीटिंग जो है वो डील करती है बहुत सारे इश्यूज़ पर, जैसे पेंडेमिक है, न्यू एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज है, क्लाइमेट चेंज है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, maritime security, education, humanitarian assistant and disaster relief. लेकिन ओकस जो है एक सिक्योरिटी अलायंस है, दोनों में डिफरेंस को आप लोगों को समझना पड़ेगा। और यहाँ पर दोनों, पहली बात इन्होंने बताया कि इस जो सिक्योरिटी अलायंस है ओकस, इसके बारे में क्योंकि हम इसमें पार्टी नहीं है, इसमें हम एक मेंबर नहीं है, तो इसमें ये रेलिवेंट भी नहीं है क्वाड के कॉन्टेक्स्ट में। अफगान सिचुएशन को लेकर डिस्कशन किया जाएगा। मेन जो डिस्कशन होने वाला है यूनाइटेड स्टेट और इंडिया के बीच में जो बायलैटरल समिट होगी, उसमें अफ़गान में जो इश्यूज़ है अफ़गानिस्तान के अंदर उसको लेकर होगी। और फिर मैं रिपीट करता हूँ एक वर्ड जो हमेशा यूज़ किया जाएगा, इंडो पैसिफिक के अंदर भी डिस्कशन किया जाएगा। इनके अलावा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो है कई सारे बिजनेस लीडर्स और सीईओ से भी बातचीत करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सेशन को भी संबोधित करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे इश्यूज हैं जिसमें मल्टीलेटरल सिस्टम है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रिफॉर्म के बारे में, ग्लोबल टेररिस्ट नेटवर्क के बारे में, रेडिकलाइजेशन, एक्सट्रीमिज्म जो अफगानिस्तान में सिचुएशन के बाद इंक्रीज हो सकता है, उन सारे एरियाज़ को लेकर डिस्कशन होगा। इनके अलावा यहाँ पर strategic clean energy, green energy, इन सब चीज़ों को लेकर भी डिस्कशन होगा। ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, DEFENCE, सिक्योरिटी, ये कुछ टॉपिक है जिनको लेकर भारत और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में डिस्कशन होगा। इनके अलावा एक और यहाँ पर चीज़ है, भारत और यूनाइटेड स्टेट के बीच में चार फाउंडेशनल DEFENCE एग्रीमेंट हुए, उनको ऑपरेशनलाइज करने को लेकर भी भारत और डिफेंस, भारत और यूएस के बीच में डिस्कशन होने वाला है। इनके अलावा जब पूछा गया कि बताइए ओकस और क्वाड के बारे में आप क्या सोचते हैं, तब उन्होंने बताया कि ओकस जो एक सिक्योरिटी अलायंस है, क्वाड जो है एक डिफरेंट ग्रुप है कंट्रीज़ का, जो कि डिफरेंट विजन से काम करता है। और इसका मेन थीम क्या है, इंडो पैसिफिक रीजन को free, open and transport inclusive region बनाना। और जैसे यहाँ पर बताया गया कि मालाबार एक्सरसाइज में बहुत सारी कंट्रीज़ पार्टिसिपेट करती है, ज़रूरी नहीं कि केवल इसमें ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और यूएस, बहुत सारी कंट्रीज़ में पार्टिसिपेशन कर सकती है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी क्लैरिफिकेशन दिया गया कि ये जो पार्टनरशिप है ये न्यूक्लियर पावर टेक्नोलॉजी के बारे में है, न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन को लेकर नहीं है, क्योंकि Australia nuclear power nuclear power country नहीं है। तो कई लोगों को ये भी डाउट रहता है कि क्या ऑस्ट्रेलिया इसके थ्रू न्यूक्लियर वेपन हासिल करने की कोशिश करेगा, तो इसका आंसर है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से नो। आने वाले समय में क्या होगा इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन फिलहाल नहीं है। अभी के लिए जो आज की सिचुएशन उसके अकॉर्डिंग ऑस्ट्रेलिया ने ये क्लेरिफिकेशन दिया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी इसके बारे में बताया है। इसके बाद पेज नंबर टेन पे एक ही इन्फॉर्मेशन है और सार्क मिनिस्टर की जो मीटिंग होने वाली थी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के साइड लाइंस में, वो कैंसिल कर दी गई है। क्यों कैंसिल कर दी गई है? पाकिस्तान चाहता था कि तालिबान गवर्नमेंट में जो फॉरेन मिनिस्टर उनको शामिल करें। भारत ने कहा कि भाई नहीं, भारत के अलावा नेपाल, भूटान, कई सारी कंट्रीज़ ने इसको जो है वो कैंसिल कर दिया। सार्क के जो इम्पोर्टेंट अगर आप देखेंगे चेयरपर्सन के रूप में इस टाइम नेपाल चेयर कर रहा है सार्क को, नेपाल के अंदर इसका हेडक्वार्टर भी है। इस मीटिंग को कैंसिल कर दिया, यह एक तरीके से पॉसिबिलिटी नहीं होगी। और इसको लेकर पाकिस्तान ने फोर्स किया कि भाई आप इसमें इंक्लूड करिए तालिबान के जो फॉरेन मिनिस्टर है, भारत और कई सारी कंट्री ने कहा नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। और उसी कॉन्टेक्स्ट में ये पूरी की पूरी मीटिंग जो है वो कैंसिल कर दी गई। हालांकि सार्क एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो कि दुनिया का सबसे ज़्यादा अनसक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में अगर किसी को काउंट करोगे तो सार्क आएगा, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नहीं है, रेगुलर मीटिंग नहीं होती है और बायलैटरल इश्यूज़ का जो है वो असर बहुत ज़्यादा इस ऑर्गेनाइजेशन पर है। इसलिए इसको इसको रिप्लेस करने के लिए अल्टरनेट जो है भारत ने बिम्स्टेक या दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू भारत जो है लगातार काम कर रहा है। इसके बाद पेज नंबर इलेवन पे जो बिजनेस या इकोनॉमी का एक पेज आता है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करी गई, जैसे एशियन डेवलपमेंट बैंक्स ने इंडिया का जो ग्रोथ रेट का प्रोजेक्शन है ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के बीच में, यानी इक्कीस और बाईस के बीच में, ये कम कर दिया दस परसेंट। पहले ग्यारह परसेंट इन्होंने कहा था कि भारत की इकोनॉमी एक साल में दस परसेंट, ग्यारह परसेंट इंक्रीज करेगी, अब इन्होंने बोला कि दस परसेंट करेगी। इसके पीछे रीज़न क्या होता है, आ, हर जो फोरकास्ट करने वाली एक एजेंसीज होती है वो रिव्यू करती है, कई बार कई एक साल में करती है, कई छः महीने में, कई तीन महीने में, कई हो सकता है एक महीने में भी रिव्यू करे कि इकोनॉमिक सिचुएशन कैसी है। क्योंकि इन्होंने अभी जो रिव्यू किया उसके अकॉर्डिंग टेन परसेंट की ग्रोथ रेट हासिल कर सकता है इंडिया। अब आपको लगेगा टेन परसेंट बहुत बड़ी अमाउंट है जिसमें हम लोग ग्रोथ कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों?
देखिए भारत में जब 2019-20 के जो इकोनॉमी थी वो मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज़ थी, राइट। इसके बाद 2020-21 में जो ग्रोथ हुई माइनस में हुई है सेवन पॉइंट समथिंग, तो हमारे पास जो टोटल अमाउंट हुई मान लेते हैं वो 92 रह गई, हमारे पास हंड्रेड रुपये थी, नेगेटिव ग्रोथ हुई 92 के आसपास होगी। अब 92 का 10% आप करेंगे तो ये ग्रोथ बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आएगी, 100 से कुछ पॉइंट ही क्रॉस करेगी, तो इसलिए आपको ये बड़ी डिजिट लग रही, लेकिन एक्चुअल में 2019 के कंपेयर में करेंगे तो बहुत ज़्यादा अमाउंट जो इंडियन इकोनॉमी में ऐड नहीं हो रही है, राइट। एशियन डेवलपमेंट bank ने अगर आप देखेंगे इसके फोरकास्ट को, ये जीडीपी ग्रोथ का 2021-22 में 10% किया है। इसके अलावा कुछ उन्होंने कंसर्न भी बताए, जैसे फ्यूल इन्फ्लेशन जो है वो लगातार इंक्रीज़ हुई है, 5.2 का एस्टिमेट था वो इंक्रीज़ किया उन्होंने कि 5.5% के आसपास रह सकती है। आ, इनके अलावा फ्यूल को लेकर हो या ये भी कहीं ना कहीं कंसर्न है कि एक तो वैक्सीनेशन को और ज़्यादा पेश करना पड़ेगा, डेल्टा वेरिएंट्स के आउटब्रेक से या बहुत सारी चीज़ों की वजह से जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हुई है उसकी वजह से कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक है। हालांकि एक उम्मीद भी है कि जैसे रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने बोला और यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन ने भी बोला कि यहाँ इकोनॉमी को रीओपन, जैसे सेकेंड कोविड वेव आई उसने बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट करी, लेकिन ये ख़त्म भी बहुत जल्दी हुई है, इसमें इसका प्रभाव भी कम हुआ। और उसके बाद इन्होंने बताया कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स हो या अगर आप एडीबी, एडीबी का असेसमेंट को देखेंगे तो इकोनॉमी को रीओपन करने में जो रोल रहा है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल रहा है। तो इसके कॉन्टेक्स्ट में बोला जा रहा है कि भारत में कुछ उम्मीद भी है या पॉसिबिलिटीज़ भी है कि भारत जैसे 11 से अगर आप 10 देखेंगे तो बहुत ज़्यादा कम नहीं करी है, इनका अभी भी उम्मीद है कि पॉजिटिव साइकिल के अंदर इंडिया जो है वो आगे बढ़ेगा। और कुछ कंसर्न है डेफिनेटली प्राइस इन्फ्लेशन, खासकर पल्सेज और वेजिटेबल ऑयल्स के, डीजल फ्यूल, गैसोलीन, इन सब पे जो हायर ड्यूटी उनको लेकर, और राइजिंग ग्लोबल ऑयल प्राइस, ये कुछ कंसर्न है as per Asian Development Bank, right. तो कई बार क्वेश्चन होता है Asian Development Bank, Asian Infrastructure Investment Bank या न्यू डेवलपमेंट bank, इनके हेडक्वार्टर्स को लेकर सवाल हो सकते हैं। ये जो मेजर बैंक्स हैं इनके हेडक्वार्टर आप नीचे कमेंट करेंगे जितने भी, ये तो मैंने कुछ ही बताए हैं, इसमें आप इवन डब्ल्यू टी ओ या वर्ल्ड bank या वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इनके भी नीचे कमेंट कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट है, मैचिंग में कई बार सवाल आ सकते हैं। इसके जस्ट नीचे एक और इन्फॉर्मेशन है, इंडिया ने फाइव टू वन मेगावाट जो है वो रूफ टॉप सोलर एनर्जी को ऐड किया क्वार्टर टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर, अप्रैल से दो हज़ार, अप्रैल से जून 2021 के बीच में, राइट। तो यहाँ पर जो क्वार्टर टू में डेटा दिया गया और फाइव टू वन मेगावाट की जो सोलर कैपेसिटी रूफ टॉप है उसको ऐड किया गया। देखिए भारत में अगर आप देखेंगे सोलर एनर्जी में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने की कोशिश की जा रही है। सोलर पैनल्स जो है वो सस्ते हुए हैं क्योंकि जितना इन्वेस्टमेंट होगा, जितना न्यूज़ में रहेगा, जितना उस पर फोकस किया जाएगा वो उसमें एक तरीके से इन्वेस्टमेंट किया जाता है। दूसरा आपने देखा होगा जैसे ही फ्यूल प्राइसेज हंड्रेड और हंड्रेड क्रॉस कर चुके हैं उस कॉन्टेक्स्ट में इलेक्ट्रिकल व्हीकल की भी सेल इंक्रीज़ हुई। हालांकि कंप्लीट रिप्लेस करना जो पेट्रोल या डीजल के जो व्हीकल्स हैं वो इतना आसान नहीं है, लेकिन एक अल्टरनेट प्रोवाइड कर रहे हैं, लोग खरीद रहे हैं, यानी एक तरीके से उनमें बूस्टअप आया, एक, एक इस सेक्टर के अंदर भी इंप्रूवमेंट देखने को आपको मिलेगा। तो सोलो, सोलर एनर्जी एक इंपॉर्टेंट है और रूफ टॉप सोलर कैपेसिटी को इंक्रीज करने को लेकर लगातार डिस्कशन हो रहा है। इनके अलावा क्योंकि अभी एक इंपॉर्टेंट समिट भी होने वाली है 2021 के अंदर ही ग्लासगो के अंदर, conference of party United Nation framework convention on climate change की, तो ये सारे एक इंपॉर्टेंट इनिशिएट की तरह। और भारत क्योंकि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर भी इंडिया के अंदर है, तो ये भारत की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा है। इसके बाद पेज नंबर 12 वर्ल्ड अफेयर जो है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट सी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। जैसे यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सेशन को जो है संबोधित किया। कई सारे टॉपिक्स पर उन्होंने डिस्कशन किया। पहली बात उन्होंने बताया कि हम कोल्ड वार नहीं चाहते किसी भी कंट्री के साथ, डायरेक्टली आप बोल सकते हैं कि चाइना के साथ इन्होंने बोला है, इनडायरेक्टली वर्ड यूज़ करते हैं इन्होंने, क्योंकि जब ऑफिशियल स्टेटमेंट दी जाती है तो एक इनडायरेक्ट वर्ड्स का यूज़ किया जाता है, ऐसे डायरेक्टली काउंटर नहीं करते। इसके अलावा अगर आप देखेंगे यूनाइटेड स्टेट ने बोला कि भाई हम हर उस कंट्री के साथ काम करने को तैयार हैं जो एक तरीके से चैलेंजेस को शेयर करने को लेकर एक हमारे साथ काम करेंगे। यहाँ पर भी आप देखेंगे चाइना के इन्होंने नेम नहीं लिया। इनके अलावा इन्होंने बताया कि आ, हम लोग कोशिश करेंगे, हम उस हर उस अटैम्प्ट को जो है अपोज करेंगे जो एक कंट्री फोर्स के साथ दूसरी टेरिटरी, दूसरी कंट्री की टेरिटरी को डोमिनेट करना चाहती है। इकोनॉमिक कोअर्जन हो, टेक्नोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन हो या इंफॉर्मेशन हो, ये सारी चीज़ें अगर होगी तो वहाँ पर हम लोग उसका विरोध करेंगे, लेकिन कोल्ड वार नहीं चाहते, कोशिश करेंगे कि मेंटेन करें। और जैसे कोविड नाइन्टीन, क्लाइमेट चेंज, ह्यूमनिटी और इस तरह के जो इश्यूज़ हैं ये यूनिवर्सल प्रिंसिपल है और इसको लेकर बिल्कुल भी पॉलिटिकल पावर को लेकर एक युद्ध नहीं होना चाहिए, इसमें एक कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है। इनके अलावा डेमोक्रेटिक वर्ल्ड को सपोर्ट करते हैं, जिसमें anti corruption activist, human rights defender, the journalist, इन सब के राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके, इन सब चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया गया। इनके अलावा जो कॉमन चैलेंज है पूरी दुनिया के सामने, जैसे ट्रेड है, साइबर इश्यूज़ है, टेक्नोलॉजीज़ है या टेरर थ्रेट है, इन सबको भी हम लोग अंडरस्टैंड करेंगे। इनके अलावा कई सारे ऑर्गेनाइजेशन का उन्होंने डिस्कशन किया, जैसे नाटो है, European Union, Quad, African Union, इन सब के साथ मिलकर इंडो पैसिफिक में खासकर हम लोग फोकस करेंगे, राइट। अफ़गानिस्तान को लेकर भी उन्होंने डिस्कशन किया। ईरान के बारे में बोला कि भाई हम चाहते हैं कि एक, एक ऐसा एरिया बना सकें जहां पर डीन्यूक्लियराइजेशन हो, कंप्लीट डीन्यूक्लियराइजेशन हो, और इसको लेकर ईरान के साथ कोऑर्डिनेशन। लेकिन ईरान और यूएस के बीच में मैंने कई बार डिस्कस किया कि मेन थीम क्या है। पहले आप, पहले आप वाला कंसेप्ट है कि पहले आप ईरान से प्रतिबंध हटाइए, ईरान चाहता है, यूएस चाहता है कि भाई आप न्यूक्लियर ये जो आप एनरिचमेंट कर रहे हैं इसको रिड्यूस करिए, हमारी रूल्स को जो फॉलो करिए। तो ये मेन इश्यू है दोनों के बीच में। हालांकि हो सकता है आने वाले समय में कुछ इसमें रिजोल्यूशन या कोई डील जो है फिर से एंटर कर जाए यूएस और ये डील सक्सेसफुल हो पाए। इसके अलावा राइट हैंड साइड एक न्यूज़ जो कई बार कई दिन से न्यूज़ में है एवरग्रेनेड क्राइसिस के बारे में। एवरग्रेनेड जो क्राइसिस है basically crisis basically you China की एक प्रॉपर्टी जाइंट है, वो अपनी इंटरेस्ट पे नहीं कर पा रही है, यानी इन्होंने इतना ज़्यादा लोन ले रखा है कि इंटरेस्ट तक को पे नहीं कर पा रहे हैं, तो उसकी वजह से चाइनीज़ इकोनॉमीज और आप देखेंगे पूरी दुनिया की शेयर मार्केट पर भी इसका असर पड़ेगा। बहुत बड़ी कंपनी है। इसके बारे में ये पर्टिकुलर न्यूज़ आप एक बार फिर से पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसने इतना लोन ले रखा कि इसने पूरी दुनिया की इकोनॉमी को जो है डिस्टर्बेंस करने को लेकर ये एक डिस्टर्ब करने की कैपेसिटी रखती है। और इसके क्राइसिस जो है इवन कई सारे ये लोग बोलते हैं कि इसका असर जो है चाइना की इकोनॉमी पर पड़ेगा, और हालांकि चाइना इसको पर्टिकुलर ये बोलता है कि भाई ये कंपनी को अपने आप को बचाना पड़ेगा। चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है वो इसको बेल आउट पैकेज नहीं देगी। Bail out in the sense कि कोई अगर इकोनॉमिकली फेल कर रहा है तो उसको सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि उन्होंने पहले से ही बहुत ज़्यादा लोन ले रखा है, वो ये पे करते नहीं है, और अगर लोन देंगे तो ये और ज़्यादा गवर्नमेंट को नुकसान होगा। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको सेल्फ स्टडी करनी इस पर्टिकुलर न्यूज़ के अंदर, राइट। एडिटोरियल पार्ट में जाएंगे पेज नंबर छः। पेज नंबर छः में जो आर्टिकल है वो हम डिस्कस करेंगे। कल आ, किसी साथी ने कमेंट किया था कि आप प्रो बीजेपी है और आप जितनी बीजेपी की जो सरकार बनती है उनके बारे में डिस्कस करते हैं, कांग्रेस के बारे में डिस्कशन नहीं करते हैं, राइट। तो आपका एक अपना ओपिनियन हो सकता है, मेरा भी एक अपना ओपिनियन हो सकता है। और रही बात बीजेपी को सपोर्ट करना नहीं करना, हर किसी की इंडिविजुअल चॉइस है। दूसरा मैं बता दूं कि आपको ऐसा इसलिए लगता है क्योंकि मैं मैं जो फोकस करता हूं वो गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ पर करता हूं खासकर, और उसमें बीजेपी और कांग्रेस का इशू नहीं है। मैं हमेशा एक वर्ड यूज़ करता हूं, भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब, और चाहे वो बीजेपी के हों कांग्रेस के हों, उन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसीलिए मैं फोकस करता हूँ। मैं हमेशा पॉलिटिकल न्यूज़ उनको एक तरीके से अवॉइड करता हूँ क्योंकि उनका कोई एग्जाम से डायरेक्टली लिंक नहीं। जैसे यहाँ पर डीएम के गवर्नमेंट के बारे में है, इसके लेफ्ट हैंड साइड बीजेपी में वहाँ गुजरात के अंदर लीडरशिप चेंज की गई, उनके अंदर एक जूनियर काउंसिल की तरह बोला गया कि अलग अलग कम्युनिटी के मिनिस्टर को इंक्लूड किया गया। तो ये दोनों चीज़ हम डिस्कस नहीं करेंगे, बीजेपी हो कांग्रेस हो, मेरे लिए उनसे कोई मतलब नहीं है। और रही बात किसको सपोर्ट करना किसको नहीं सपोर्ट करना, ये इंडिविजुअल चॉइस होती है। आप हर व्यक्ति अपने अपने तरीके से अपने अपने हिसाब से जिसका मन करेगा उसको सपोर्ट करता है। मेन चीज़ है गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ का एनालिसिस करना, जो एग्जाम परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, सिर्फ उतना फोकस करते हैं, राइट। तो मेरे को क्लैरिफिकेशन नहीं देनी है, आपको अच्छा लगता है तो देखिए, ना अच्छा लगता तो आप डिसलाइक एक बटन होता है, आप डिसलाइक प्रेस कर दीजिए। Thank you. इसके बाद दो एडिटोरियल जो है हमें डिस्कस कर रहे हैं, एक है ए वेलकम डिसीजन करके और दूसरा है ओकस को लेकर ही एक आर्टिकल है। पहला जो वेलकम डिसीजन करके लेफ्ट हैंड साइड एक एडिटोरियल है, ये आर्टिकल बेसिकली वैक्सीन प्रोडक्शन को लेकर भारत को रैंप अप करने के अलावा भारत सरकार ने अभी जो डिसीजन लिया है कि डोमेस्टिक सॉरी वैक्सीन को एक्सपोर्ट हम लोग जो है उसको रिज्यूम करेंगे। यानी कोविड नाइन्टीन के सेकेंड वेव के दौरान भारत ने जो दुनिया भर को वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूट करते थे, डोनेट करना या फॉरेन को एक्सपोर्ट करना, वो हमने बंद कर दिया था मिड अप्रैल से ही, और अब हम उसको फिर से रिज्यूम करने वाले हैं कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेकर। इसको लेकर एक डिसीजन जो है गवर्नमेंट की तरफ से लिया गया। अब इसको दो पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट, पहला तो वैक्सीन मैत्री के अंडर है और दूसरा कोवैक्स, एक ऐसा इनिशिएटिव जहां पर दुनिया की कई सारी कंट्री वैक्सीन को डोनेट करती है और उसके बाद कोवैक्स इनिशिएटिव के थ्रू उन कंट्रीज़ में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है जहां पर कैपेसिटीज़ कम है या रिसोर्सेज कम है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे भारत ने अब तक कोवैक्स के अंदर 20 मिलियन डोजेज जो है वो डोनेट किए हैं। इसी तरीके से हमने बड़ी संख्या में कई सारी कंट्रीज़ को डोजेज जो प्रोवाइड करें हैं। हमने स्टार्ट करी थी भूटान और मालदीव से और उसके बाद कई सारी कंट्रीज़ के अंदर हमने वैक्सीन को डिस्ट्रीब्यूट और एक्सपोर्ट किया है। इन सब के अलावा अगर आप देखें बहुत सारा, बहुत सारी कंट्रीज़ में जैसे एक वैक्सीन इनिक्विटी की जो बात होती है कि वैक्सीन के मामले में असमानता देखने को मिलती है, और खासकर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर जहां पर केवल 2% लोग ही वैक्सीनेट हुए हैं और इवन जो front line worker, health care worker, उनको भी वैक्सीन नहीं मिली है कई केसेस में। तो उस सिचुएशन में एक वैक्सीन इनिक्विटी को काउंटर करने के लिए एक इम्पोर्टेंट स्टेप है। दूसरा, यहाँ पर यह भी बोला गया कि जो कमिटमेंट किया लोगों ने कि 1 बिलियन डोज जो प्रोवाइड करेंगे उसका बहुत ही कम परसेंटेज जो है वो अफ्रीका के अंदर पहुंचा है। दूसरा दिक्कत ये है कि अगर मान लेते हैं कि हम अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को पूरी दुनिया वैक्सीनेट नहीं कर पाती है तो उसका इम्पैक्ट जो है आने वाले टाइम पे भारत पर भी पड़ सकता है, पूरी दुनिया पर पड़ सकता है, क्योंकि जब तक पूरी दुनिया वैक्सीन कोविड नाइन्टीन से सेफ नहीं होगी, कोई भी कंट्री सेफ नहीं है, तो हर व्यक्ति को, पूरे वर्ल्ड को वैक्सीनेट करना ज़रूरी है। हो सकता है कि नए वेरिएंट देखने को मिले। इनके अलावा भारत को दो चीज़ें करने की ज़रूरत है। पहला, भले ही एक्सपोर्ट करिए, अच्छा डिसीजन है, लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमें अपने मैन्युफैक्चरिंग को, प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करना है ताकि जो हमारी पॉपुलेशन है उसको भी तेज़ी से वैक्सीनेट कर पाए। डोनेट भी करिए, एक्सपोर्ट भी करिए, बट अपने प्रोडक्शन को रैंप अप करिए और बड़ी संख्या वैक्सीन को प्रोड्यूस करिए। ये एक इनिशिएट जो है वो लेना पड़ेगा और ख़ासकर पूरी दुनिया को अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर वैक्सीनेशन को इंक्रीज़ करना पड़ेगा, क्योंकि अगर नए वेरिएंट्स हुए तो कोविड नाइन्टीन का जो सफ़र शुरू हुआ था 2019 में, ये सफ़र बहुत लंबा हो सकता अगर हम सब मिलकर काम नहीं करेंगे, हम सब इन द सेंस कि सभी कंट्रीज़ मिलकर काम नहीं करेंगे तो। इसके बाद the big deal behind the ruckus over AUKUS करके, ऑकस में जो अभी ऑकस की वजह से जो घमासान चल रहा है उन सब के बीच में बहुत सारी चीज़ें हो रही है। पहली बात, China's economic and military capacity as well as its belligerence, यानी चाइना की एक आर्थिक शक्ति, मिलिट्री शक्ति और इसका एक जो युद्ध लड़ने जैसी सिचुएशन क्रिएट करता है या एक युद्ध परक एक कंट्री जैसा, उस कॉन्टेक्स्ट में रीजनल सिक्योरिटी में आपको कई सारे शिफ्ट देखने को मिलेंगे। ये कुछ आर्टिकल जो है वो डिस्कस करते हैं सुजान साहब। और अभी अनाउंसमेंट किया गया था ओकस ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पैक्ट को, जिसमें बेसिकली एक सबमरीन जो है वो सबमरीन एग्रीमेंट कह सकते हैं ऑस्ट्रेलिया और यूएस के बीच में। यूके के बाद सेकंड कंट्री होगी यूएस जिसको, सॉरी ऑस्ट्रेलिया जिसको यूएस इस तरह का सबमरीन जो न्यूक्लियर सबमरीन जो है वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेगा। इसी चीज़ को लेकर जापान, चाइना, इसके अलावा सॉरी जापान नहीं, फ्रांस, चाइना और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड जो है ये कंट्री जो है वो डिस्टर्बेंस है कि इस तरह के एग्रीमेंट नहीं होने चाहिए थे। फ्रांस के अपने रीजन है, न्यूजीलैंड के अपने रीजन है और चाइना डेफिनेटली क्योंकि उनको लगता है कि ये हमें काउंटर करने के लिए वो सारी चीज़ें हैं। देखिए कुछ बहुत सारे जैसे आप देखेंगे कि बहुत सारे शिप जो क्रॉस करते हैं, जैसे यूनाइटेड किंगडम का कैरियर स्ट्राइक ग्रुप है, ये जापान इंडिया में इन्होंने एक्सरसाइज करी, फिर जापान में गया, मलेशिया में गया, सिंगापुर में गया, इसके बाद साउथ चाइना सी होते हुए ये मालाबार 2021 में होते हुए और ये जापान की तरफ गया। यानी अलग-अलग आपने देखा हो बहुत सारी एक्सरसाइज कंडक्ट होती है इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर। और क्वाड ग्रुप है जो कि मेनली इसी चीज़ को फोकस करता है, जिसमें इंडो पैसिफिक के अंदर एक डिस्कशन किया जाए और पीस एंड स्टेबिलिटी को मेंटेन करना इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर, और चाइना एक बहुत ज़्यादा गेन नहीं करे पर्टिकुलर ना, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसको काउंटर करने को लेकर इस तरह के एग्रीमेंट्स हैं। ये क्वाड कोई पहला और अंतिम एग्रीमेंट नहीं है, इसके अलावा बहुत सारे एग्रीमेंट आपको देखने को मिलेंगे। कई सारी चीज़ें हुई है इस रीजन के अंदर, जैसे जापान ने जिसने एक परसेंट की जो लिमिट लगा रखी थी डिफेंस स्पेंडिंग पर, उसको बढ़ा दिया है, अभी दो पॉइंट छः परसेंट ये इंक्रीज़ कर, दो पॉइंट छः परसेंट ये इंक्रीज़ करेगा। इसी तरीके इनको डर है कि ताइवान और क्योंकि जापान और चाइना के रिलेशन भी बहुत अच्छे नहीं है, उसका इम्पैक्ट पड़ता है। दूसरा, ऑस्ट्रेलिया ने अपने डिफेंस को लगातार नौ साल से बढ़ा रहा है, इंक्रीज़ कर रहा है। ये कुछ चीज़ें हैं। हालांकि जो न्यूक्लियर सबमरीन हो सकता है कि दो हज़ार चालीस में या उससे पहले इनको मिले, लेकिन डेफिनेटली ऑस्ट्रेलिया ने अपनी फॉरेन पॉलिसी के अंदर एक शिफ्ट किया है और डोमिनेट जो है चाइना पॉलिसी उसको काउंटर करने को लेकर एक इंपॉर्टेंट फॉरेन पॉलिसी को लेकर ये काम कर रहा है। न्यूजीलैंड के अपने कंसर्न, न्यूजीलैंड का ये मानना है कि ये जो एरिया है ये न्यूक्लियर फ्री जोन एरिया होना चाहिए था, और जब आप इस तरह के एग्रीमेंट करते हैं आपने हमें बताया क्यों नहीं, और क्या ये ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूएस के बीच में जो एक सिक्योरिटी ट्रीटी है नाइनटीन एटी फोर के बीच में, उसके अकॉर्डिंग आपने रेलेवेंस क्यों नहीं समझी। इसके अलावा यूनाइटेड किंगडम के लिए एक अपॉर्चुनिटी है और फाइव आइज कंट्रीज इनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड और यूके, यूएस। हालांकि न्यूजीलैंड का क्रिटिसिज्म करना वो उनका एक अपना राइट है और वो अपने तरीके से चीज़ों को देखते हैं। इनके अलावा ये पूरा अगर आप देखेंगे क्वाड एक अलग प्लेटफॉर्म है। क्वाड की जो मेन थीम है maritime security, free and open trade, health care, critical technology, supply chain और ओकस जो एक सबमरीन डील है। कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि डिफरेंस क्या दोनों के बीच में। ओकस एग्रीमेंट एक सबमरीन डील को लेकर है, लेकिन क्वाड का जो एम है वो पर्सपेक्टिव बहुत ज़्यादा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, राइट। चाइना डेफिनेटली इसका विरोध करता है। चाइना ये बोलता है कि आ, ये जो चीज़ें हैं ये इस रीजन के अंदर इंस्टेबिलिटी करने की कोशिश है। चाइना को लगता है कि अगर कोऑर्डिनेशन हुआ तो ये उनके लिए अच्छा नहीं है। भारत के पास अगर आप देखेंगे इंडिजिनसली एस एस बी एन है, I N S Arihant है और इसके अलावा कुछ हमने सबमरीन लीज पर लिए। भारत के अंदर जो सबमरीन है उसकी कमी देखने को मिलती है। इसी को लेकर कमी को पूरा करने के लिए हमने एक प्रोजेक्ट 75 जो है वो इनिशिएट किया था। ये प्रोजेक्ट 75 वही है जो UPSC प्रीलिम्स में पूछा था। बेसिकली सबमरीन का डेवलपमेंट करने को लेकर ही ये एक प्रोजेक्ट है। इनके अलावा ऑस्ट्रेलिया को डेफिनेटली एक बूस्टअप मिलेगा। भारत के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है कि फ्रांस अगर ऑस्ट्रेलिया और यूएस से नाराज़ है तो ये एक अपॉर्चुनिटी भी इंडिया के लिए, फ्रांस और इंडिया के साथ के रिलेशन जो और ज़्यादा बूस्टअप किया जाए। और इसको लेकर आप देखेंगे फ्रंट पेज पे जो न्यूज़ डिस्कस की गई थी कि भारत के प्राइम मिनिस्टर और फ्रांस के जो प्रेसिडेंट उनके बीच में बायलैटरल डिस्कशन भी हुआ इस पूरे इशू को लेकर। और इम्पोर्टेंट है ये हमारे लिए आत्मनिर्भर भारत में जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग उसको बूस्टअप करने को लेकर भी। तो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो हमने डिस्कशन करी। इसके अलावा एक न्यूज़ जो है वो हमारी पेंडिंग है, वो है ग्रीन एनर्जी के अंदर अडानी ग्रुप के द्वारा जो इन्वेस्टमेंट किया जाएगा उसको लेकर अगर टाइम मिला तो हम शॉर्ट में टू द पॉइंट आपके साथ वो वीडियो शेयर करेंगे, क्योंकि सेपरेट रखेंगे, इंपॉर्टेंट है वो एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से। Thank you all, जय हिंद।